आज 21 जून इंटरनेशनल योगा दिवस, जिसकी शुरुआत भी भारत से हुई और भारत जगत गुरु रहा है, सोने की चिड़िया रहा है। तो इसमें ये क्या है कि भारत दुनिया को संदेश देता है। और अभी देखा है आपने होगा कि सीमा जो पाकिस्तान में थी तो वहां भी इस बात के लिए लोग तारीफ करते थे कि मोदी जी ने अंतर्राष्ट्रीय योगा दिवस के द्वारा योग के द्वारा रोग भगाओ, योग करो रोग भगाओ का नारा देकर पूरी दुनिया में, यूएनओ में, पूरे देशों में, सभी देशों में योग लोग करने लगे और उसके द्वारा स्वास्थ्य पाने लगे। तो ये एक बहुत ही अच्छी शुरुआत रही पिछले दस वर्षों में, जिसको आज मोदी जी लगातार निभा रहे हैं और पूरी दुनिया भी द, किसी बात में भी डिफर कर सकते हैं भारत के साथ, लेकिन योगा के साथ डिफर नहीं कर सकते। योगा के साथ उनके मतभेद नहीं हो सकते, क्योंकि वो उनके निजी स्वास्थ्य के लिए है। और उस बात को भारत कर रहा है, भारत सरकार भी मना रही है, पूरी दुनिया मना रही है और सीमा ने भी कहा, मना भी रही है, कहा भी है कि पाकिस्तान में भैया इतने भारत के दुश्मन हो सकते हैं, लेकिन योगा की सारी तारीफ करते हैं। योगा शांति देता है, स्वास्थ्य देता है, निरोगता देता है, धैर्य देता है, गंभीरता देता है, विश्वास देता है। और ये आवश्यक है कि हम योगा के द्वारा योगा चलाते रहें, योगा करते रहें, प्रतिदिन नियमित करते रहें, तो निश्चित तौर पर स्वास्थ्य का भी सही होगा और जो स्वास्थ्य बीमारियां, रोग हैं वो भी खत्म होंगे और घर परिवार के लिए भी बहुत अच्छा रहेगा। जो आप करेंगे उसी को आगे पीढ़ी, जनरेशन, नई पीढ़ी भी करेगी, बच्चे भी करेंगे, बच्चे आपके साथ करेंगे, तो निश्चित तौर पर अगली जनरेशन, जो नेक्स्ट जनरेशन है, डिप्रेशन का शिकार हो रही, अवसाद का शिकार हो रही, टेंशन, डिप्रेशन, अवसाद, ये सब बीमारियां बढ़ रही हैं, मानसिक रोगी बढ़ रहे हैं। तो इन मानसिक रोगियों को दूर करने के लिए ये सब आवश्यक है कि हम आप सभी मिलकर योगा करें और निरोग रहें, और जो समाज के हित के लिए भी, परिवार के हित के लिए भी, आपके निजी व्यक्तिगत हित के लिए भी है। इसीलिए इसको किसी राजनीतिक दल या किसी राजनीतिक दल के व्यक्ति के द्वारा या देश के प्रधानमंत्री जी कर रहे हैं, मोदी जी कर रहे हैं, उससे न जोड़कर अपने निजी किसी ने शुरुआत कर दी, जिसने भी शुरुआत कर दी, उसने अच्छी शुरुआत कर दी, तो उसके लिए करें और जिससे जीवन अच्छा हो सके। ये सबके लिए आवश्यक है।